तो hey guys, welcome back to our channel और आई होप आप सब अच्छे होंगे। और आज है पंद्रह अगस्त और आज आप लोग देख सकते हैं दुनिया के एकमात्र सबसे ऊँचे पुल पे कैसे अपने भारतीय झंडा शान से लहरा रहा है। और एक कमाल है अपने भारतीय इंजीनियरों और भारतीय वैज्ञानिकों का जि, जिन्होंने एक करिश्मा आप लोगों को करके दिखा दिया है। तो देख सकते हैं आज आज़ादी के पंद्रह अगस्त के दिन कैसे पचहत्तर में स्वतंत्रता दिवस पे अपने झंडा शान से लहरा रहे। और कल आप लोगों ने देखा था कि कैसे अपने भारतीय इंजीनियरों ने जो लास्ट आखिरी जॉइंट बचा था उसको जोड़ के और इस ब्रिज का काम पूरा किया था और कैसे हर्षोल्लास और जश्न के साथ लोग अपने इंजीनियर और सब बहुत सारे लोगों ने खुशी मनाया था। और लोगों का उत्साह आप लोग देख सकते हैं कैसे सब एकदम सारे नाच गान कर रहे हैं और भारतीय ध्वज शान से लहरा रहे हैं। तो एक कमाल है भारतीय इंजीनियरों और वैज्ञानिकों का। और बात करें इस ब्रिज की तो 2004 में इसकी शुरुआत हुई थी। आप लोग देख सकते हैं कैसे इसका मेहराब बना हुआ है और 2004 में इसको शुरू किया गया था। उस समय इसकी लागत 550 करोड़ आकी गई थी, लेकिन आज जब ये ब्रिज बन के तैयार हो गया है तो इसकी लागत 1100 करोड़ को भी पार कर चुकी है। और इसकी ऊंचाई आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसकी ऊंचाई है तीन सौ उनहत्तर मीटर, जो दिल्ली के कुतुब मीनार से भी पाँच गुना ज़्यादा ऊंचा है और फ्रांस के Eiffel Tower से भी तकरीबन 35 मीटर ज़्यादा ऊंचा है। तो ये अपना ब्रिज बना है जम्मू के रियासी ज़िले के चिनाब नदी पे बनाया गया है और पीर पंजाल के इन पहाड़ियों में इस ब्रिज को बनाना दुनिया के सबसे कठिन कामों में से एक था, जिसे हमारे इंजीनियरों ने शान से करके दिखा दिया है। और ये पुल हवा की 200 किलोमीटर से भी ज़्यादा रफ्तार सहन कर सकता है, क्योंकि यहाँ पे जम्मू ज़िले में जो भी हवा का जो रफ्तार है 200 किलोमीटर से भी ज़्यादा चलता है यहाँ हवा। और इसको ऐसा डिज़ाइन किया गया है जो 260 किलोमीटर से भी ज़्यादा तेज़ हवा चलती है तो इससे कुछ भी नुकसान नहीं होगा। इसको ऐसा डिज़ाइन किया गया है। साथ में इसमें ऐसा मटेरियल भी इस्तेमाल किया गया है जिससे इसमें कभी जंग नहीं लग सकती है। और लगभग इस पुल की उम्र 100 साल से भी ज़्यादा बताया जा रहा है। और बात करें आतंकी हमले की, तो अगर इस पुल पे कोई आतंकी हमला होता है या बम फूटता है तब भी इसे कुछ नुकसान नहीं हो सकता है, क्योंकि इसको ऐसा डिज़ाइन किया गया है और ऐसा इसमें मटेरियल लगाया गया है। तो दोस्तों, आशा करते हैं आने वाले दिनों में Srinagar और कश्मीर भारत के सभी रेल मार्गों द्वारा जुड़ जाएगा और आप लोग एक ऐतिहासिक सफ़र का आनंद ले सकते हैं। तो दोस्तों, बादलों के बीच ये है सुबह सुबह का शानदार नज़ारा, जिसे आप सफ़र के दौरान ही महसूस कर सकते हैं। और अगर आपको ब्लॉग अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी के साथ वीडियो का एंड करते हैं। तब तक के लिए जय हिंद।